हेलो बच्चों, मैं हूं आपके हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप लोगों के समक्ष कबीर दास जी का एक दोहा जो इस प्रकार से है, धीरे धीरे रे मना,धीरे सब कुछ होई, माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होई, के अर्थ को लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूँ। प्रसंग यह है कि कबीरदास जी ने बतलाना चाहा है कि समय आने पर ही किसी भी व्यक्ति को उसके कार्य का फल मिलता है। यानी किसी भी कार्य को आप करते हैं तो आप यह अगर सोचते हैं कि उसका परिणाम आपको तुरंत मिल जाए तो यह होता नहीं है, क्योंकि समय आने पर ही आपको उसके परिणाम प्राप्त होंगे। किंतु मनुष्य क्या करते हैं, धैर्य खो देते हैं। इसीलिए कबीरदास जी ने प्रत्येक मनुष्य से यह कहा है कि वे धैर्य रखें, क्योंकि प्रत्येक कार्य का परिणाम उन्हें समय होने पर ही मिलेगा। तो अर्थ इस प्रकार से है, धीरे धीरे रे मना। कबीरदास जी मना यानी अपने मन से कहते हैं। क्या कहते हैं कि अपने मन को क्या कह रहे हैं, धैर्य रखने के लिए कह रहे हैं। और यह मन किसका है? संसार में रहने वाले लोगों का भी मन है। तो कबीरदास जी कहते हैं धीरे धीरे रे मना, कि हे मन तुम धैर्य रखो, क्योंकि इस संसार में हर कार्य जो है वह समय पर ही होता है। धीरे सब कुछ होए, यानी इस संसार में प्रत्येक कार्य, जितने भी प्रकार के कार्य हैं, वे कार्य समय रहने पर ही, समय के साथ ही किया जाता है। आप किसी भी काम को सोचेंगे कि जल्दबाजी में करें तो वह कार्य क्या वह सफल होगा नहीं, उस काम में कुछ गलतियां हो जाएगी। इसीलिए कबीरदास जी ने कहा है धैर्य रखने के लिए कि आप धैर्य रख करके किसी भी कार्य को खूब अच्छी तरह से करें और उसके परिणाम को भी ना सोचें, क्योंकि आप अगर तुरंत परिणाम चाहेंगे तो उसका परिणाम आपको तुरंत प्राप्त नहीं होगा। परिणाम आपको कब मिलेगा? समय होने पर ही मिलेगा। जब आपका कार्य जो है अच्छी तरह से क्रियान्वित हो जाएगा, उसके बाद ही उस कार्य का फल जो है आपको प्राप्त होगा। लेकिन आप कार्य करने से पहले या कार्य करने के क्रम में ही चाहेंगे कि उसका परिणाम प्राप्त हो, तो यह संभव नहीं है।
तो इसीलिए कबीरदास जी कहते हैं कि धीरे धीरे रे मना,धीरे सब कुछ होय। माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। यानी माली जो है सौ घड़ा जल से किसे सींचता है? पेड़ पौधों को सींचता है। और ऋतु आए फल होए। जैसे कि आपने आम का पेड़ लगाया, अमरूद का पेड़ लगाया, कटहल का पेड़ लगाया, या और भी बहुत सारे फल हैं उसके पेड़ को आपने लगाया है। अब आप उसे क्या करते हैं? जल से सींचते हैं। तो आप जब जल से सींच रहे हैं तो क्या तुरंत उस पेड़ पर फल आ जाते हैं, फल लग जाते हैं? ऐसा नहीं होता है। किसी भी पेड़ पर फल तभी लगता है जब उस पर फल लगने का समय आता है। आप लाख कोशिश करें, आप लाख प्रयत्न करें, उसमें उसे सौ घड़े जल से सींचें, फिर भी जब तक ऋतु नहीं आएगी, जब तक समय नहीं आएगा, तब तक उस पेड़ पर फल नहीं लगेंगे। यानी आपको क्या करना, आपको प्रयास करना है। यहाँ पर जल सींचने का अर्थ क्या है कि आप किसी कार्य को करने की क्या कर रहे हैं, चेष्टा कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, किसी कार्य को आप लगातार कर रहे हैं, लेकिन उसका परिणाम समय आने पर ही आपको प्राप्त होगा। लेकिन आप अगर यह सोचते हैं कि मुझे परिणाम प्राप्त नहीं हुआ है तो मैं चेष्टा करना छोड़ दूंगा, तो यह क्या है, आपकी बहुत बड़ी गलती होगी। तो कबीरदास जी ने यह उपदेश दिया है, यह संदेश दिया है कि आपको अपने तरफ से पूरी चेष्टा करनी चाहिए। जिस प्रकार से माली जो है सौ घड़े जल से पेड़ पौधों को सींचता है, लेकिन उस पेड़ पर फल कब आता है? जब उस पेड़ पर फल लगने का समय होता है। तो ठीक उसी तरह से आप अपना प्रयास जारी रखें, किसी भी प्रकार से प्रयास में कमी आने ना दें, क्योंकि आपको भी समय आने पर ही उसका फल प्राप्त होगा। तो यहाँ पर कबीरदास जी ने मनुष्य को धैर्य रखकर अपने मन में धीरज धारण करके ही जीवन में कोई कार्य करना चाहिए। हड़बड़ी में कोई भी कार्य करेंगे तो उसका परिणाम कभी अच्छा नहीं होगा। परिणाम आपको अवश्य प्राप्त होगा, लेकिन कब प्राप्त होगा? जब समय आएगा, जब उचित समय आएगा तभी आपको परिणाम मिलेगा। इसी तरह से आप लोगों ने देखा होगा कि आप कभी किसी व्यक्ति की सहायता करते हैं और आप अगर इस बात को सोच लें कि आपने एक व्यक्ति की सहायता की है तो आपको भी, आपकी भी तुरंत सहायता होनी चाहिए, तो ऐसा कभी नहीं होता है।
आपने किसी व्यक्ति की सहायता की है तो ऐसा ज़रूर होगा कि कभी किसी दिन जब आपको बहुत ज़रूरत है सहायता की, तब आप देखेंगे कि किसी और व्यक्ति ने आपकी सहायता कर दी। तब आपको इस बात का एहसास होगा कि यह जो कुछ आपके जीवन में घटित हुआ है, यह क्यों घटित हुआ? क्योंकि आपने एक दिन किसी व्यक्ति की सहायता की थी। तो आप धैर्य रखेंगे तो आप देखेंगे जीवन में हमेशा अच्छा ही होगा। तो यह कबीरदास जी का एक नीति परक दोहा है और इस दोहे में उन्होंने यह बतलाया है कि मनुष्य को अपने मन में धैर्य रखना चाहिए, अपने मन में धैर्य रखकर ही कोई कार्य करना चाहिए ताकि कार्य का परिणाम भी उसे समय आने पर प्राप्त हो सके। कबीरदास जी ने यहाँ पर माली का उदाहरण दिया है कि माली जिस प्रकार सौ घड़े जल से किसी पेड़ पौधे को सींचता है, यानी वह अपना प्रयास करता है, वैसे ही मनुष्य को भी जीवन में प्रयास करना चाहिए। और माली के प्रयास करने पर भी, जल से पेड़ पौधों को सींचने पर भी, समय आने पर ही पेड़ पौधे में फल लगते हैं। ठीक उसी तरह से मनुष्य के जीवन में भी घटनाएं घटित होती है। कबीरदास जी का यह एक दोहा छंद है जिसके चार चरण हैं। प्रथम और तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्रा, द्वितीय और चतुर्थ चरण में ग्यारह ग्यारह मात्रा है। द्वितीय और चतुर्थ चरण के अंत में तुक है। इस दोहे में धीरे धीरे का प्रयोग करके उन्होंने पुनरुक्ति अलंकार का एक सुंदर उदाहरण प्रस्तुत किया है। कबीरदास जी की भाषा सदुकड़ी है, जिसे हम पंचमेल खिचड़ी भी कहते हैं। कबीरदास जी ने बहुत ही सहज सरल शैली में अपने बातों को, गूढ़ तथ्यों को प्रस्तुत किया है। उम्मीद करती हूँ कि इस दोहे का अर्थ आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। दोहे के अर्थ बताने के बाद मैंने जो विशेष आप लोगों को बतलाया है उसे आप भलीभांति समझें और उसे समझकर याद कर लें। जब भी कभी किसी दोहे की व्याख्या करनी हो तो सबसे पहले प्रसंग लिखें, उसके बाद पंक्ति की व्याख्या करें और अंत में विशेष जरूर लिखें। कबीरदास जी की भाषा पंचमेल खिचड़ी है, जिसे हम सद्दुकड़ी भाषा भी कहते हैं, इसका उल्लेख भी जरूर करें, यह काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर जरूर करें। जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें, ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय-समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।